चीनर भारत के बीच में मई महिने से जारी गतिरोध अभी तक खत्म नहीं हो पाया LAC पर दोनों देशों के बीच में अनबन जारी है और फिर गलवान में चीन ने लिहत्ते भारती अस्यानिकों को जिस तरह धोके से मारा उसके बाद चीन के प्रती भारत का हर एक नागरे अक्रोशित है गलवान से तो चीनी सेना पीछे खिसकी है लेकिन अभी तक बाकी जगहों पर से चीन को हटा पाने में भारती सेना को सफलता हासिल नहीं हो पाई थी लेकिन अब लगता है कि चीने सेना पीछे हटने को तयार होती दिख रही है तभी तो भारती सेना ने कहा है कि भारत और चीन पूरी तरह से सेना को हटाने के लिए प्रतिबद है गुरवार कुजारी बयान में सेना के प्रवक्ता करbecueर्णल अमन आनंद ने कहा भारत और चीन वास्तविक नियंत्रन रेखा पर बनी स्थिति के समाधान के लिए सेन्य और कूटनीतिक चैनलों के माध्यम से बाध्यम से बातचीत जारी कर रही है पीपल्स लिबरेशन आर्मे के कमांडर्स और भारती सेना के बीच चुशुल में भारत की सीमा में चौथे दौर की बैठक कोई सेनिको के बीच में सिलसलवार बातचीत भारत और चीन के विशेश प्रतनिधियों के बीच 5 जुलाई को पूरी तरह सेनिको को हटाने पर बनी सहमती के अनुरूप थी सेना ने आगे कहा कि सीनिर कमांडर्स पहले चरण में सेना हटाने को लेकर कुई प्रगती और पूरी तरह सेनिको को हटाने को लेकर आगे के कदम को सुनिश्चित करने पर इस दौरान चर्चा हुई और अब दोनों पक्ष पूरी तरह से सैनिकों को हटाने को लेकर प्रतिबद हैं ये प्रक्रियार जटिल है और इसके निरत तर सत्यापन की जरूरत है वो कूटनीतिक और सैनिक स्तर पर नियमत बैठे के कर इस ओर आगे बढ़ रही है नियूस इजन्सी एनाई के मताबिक चीनी सैनिक पहले ही गलवान घाटी, होट स्प्रिंग और पेट्रोलिंग पॉइंट 15 सहितन विवादित स्थल में लगभग 2 किलो मीटर पीछे हट गए हैं फिंगर 4 से फिंगर 5 से भी कदम वापस लिए गए आपको बता दें चुशुल के भारती इलाके में भारत और चीन के कॉप्स कमांडर स्थर के बागचीत 14 जुलाई को सुबह साढ़े 11 बजे शुरू हुई थी और 15 जुलाई को करीब 2 बजे खत्म हुई 15 घंटे चली बैठाक जिसके बाद ही दोनों से नौक के पीछे हटने का फैसला लिया गया है लेकिन क्या चीन पर इस बात पुले कर भरोसा किया जा सकता है